Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. चलिए जल्दी से क्लास में जुड़ जाइए, फिर अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आज बिल्कुल कोई बातचीत नहीं करेंगे, फास्ट वे में चलेंगे, ठीक है। हाँ चलिए चलिए जल्दी से सभी लोग जुड़ जाइए। सभी लोगों को गुड इवनिंग, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, ठीक है। चलिए अब क्लास को एकदम धुआंधार तरीके से स्टार्ट करते हैं। जल्दी से अपना यूथ जो है इसको कंप्लीट करना है, ठीक है। हाँ बहुत हो गया स्लो स्लो, अब चलेंगे थोड़ा सा फास्ट वे में, ठीक है। चलिए इसके पहले भी काफ़ी सारी क्लासेस हो चुकी हैं, तो आप एक काम करिएगा, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक मिल जाएगी, ठीक है। आप वह आप वहाँ से इसके पहले की जो क्लासें हो चुकी हैं, जिसने ना देखी हो देख लीजिएगा। क्वेश्चन है आपके सामने, श्याम बेनेगल कौन थे? फिल्म निर्देशक, गायक, नर्तक, कवि। छापो जल्दी से। पूछा जा रहा है श्याम बेनेगल कौन थे। सभी को करना है आंसर, ठीक है, सभी को, और बिल्कुल से फास्ट वे में। चलिए आंसर की तरफ बढ़ते हैं। आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होता है, ऑप्शन ए, ये हैं फिल्म निर्देशक हैं, ठीक है। आगे नेक्स्ट पर देखिए, श्याम बेनेगल जो हैं ये फिल्म निर्देशक हैं, और सत्यजीत रे ये भी फिल्म निर्देशक हैं, और देविका रानी रोरिक जो हैं ये फिल्म अभिनेत्री हैं, राज कपूर फिल्म के अभिनेता हैं, फैज़ अहमद फैज़ जो हैं ये शायर हैं। हो सकता है ये पूछ लिया जाए तो इनको भी थोड़ा सा माइंड में रखिएगा, ठीक है। देखिए ये लिखा है दुनिया के पहले फिल्म मेकर, मतलब फिल्म, अरे फिल्म निर्माता अगस्त और ल्यूमियर ब्रदर्स थे, ठीक है। और फिल्म अवतार के निर्देशक कौन है? ये जेम्स कैमरून है। और पहला जो थिएटर है अपने भारत का कौन सा है? मदन थिएटर है, जो कि कहाँ है? मुंबई में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसको बताइए उस कलाकार का नाम लिखिए जिसने अपने चित्रों में आध्यात्मिक और अमूर्त चीज़ों को चित्रित करने की कोशिश की है। जल्दी जल्दी चलते रहो, ठीक है। जिसने चित्रों में आध्यात्मिक और अमूर्त चीज़ों को चित्रित किया है, कौन है वो? सभी लोग करते जाइए आंसर जल्दी जल्दी, शाबाश। चलिए आंसर की तरफ बढ़ते हैं। आपका आंसर है option number D, K C S Panikkar, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पूछा जा रहा है मुंबई में रेडियोलॉजिस्टिक का काम करने वाले स्वशिक्षित कलाकार का नाम क्या है? A Ramachandran, Ganesh Pyne, Sudhir Patwardhan, Krishna Khanna.
तो आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, ये है सुधीर पटवर्धन है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस चित्रकार का या भित्ति चित्रकार, मूर्तिकार, छापाकार का नाम बताइए जिसके कला की विशेषता है कि बुद्धि और कला प्रवीणता। बताइए। कृष्ण खन्ना, सुधीर पटवर्धन, के जी सुब्रमण्यम, गणेश पाइन। हम्म आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन सी, के जी सुब्रमण्यम। चलिए नेक्स्ट, वॉश चित्रों से कौन संबंधित है? बद्रीनाथ, सुधीर, वीरेश्वर, मदन लाल। अगर इस इस आंसर की बात करें तो आंसर है आपका ऑप्शन ए, ये है बद्रीनाथ आर्य। आगे, बिजूका चित्र श्रृंखला किससे संबंधित है? दीप्तिशा घोष, हेमराज, राजेंद्र प्रसाद, अवधेश मिश्र। आंसर की बात कर आंसर की बात करते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन डी, अवधेश मिश्र है। ठीक है, बिल्कुल फास्ट वे में चलना है, ठीक है, धीमे नहीं। हंस दमयंती के चित्रकार कौन है? K C S Panikkar, K K Hebbar, M F Husain, Raja Ravi Varma. बताओ। हम्म चलिए आंसर की तरफ है तो आंसर है आपका ऑप्शन डी, राजा रवि वर्मा। ठीक है, अच्छा जल्दी से आंसर बताइए एक क्वेश्चन का कि राजस्थान नाम का चित्र है ये किसने बनाया है? छापो जल्दी से। आगे चलते हैं। पूछा जा रहा है मुर्गी के साथ एक संथाल महिला किस कलाकार का चित्र है? रविन्द्रनाथ टैगोर, यामिनी राय, रामकिंकर बैज, राम कुमार। छापो जल्दी से। हमने पूछा है राजस्थान चित्र जो श्रृंखला है ये किससे संबंधित है? याद रखना है एस एच रजा से। क्या है? राजस्थान। ठीक है, चलिए। और अभी हमने इसके पहले बिजू का जो प्रसिद्ध चित्र बना पूछा था किससे संबंधित है, तो वो किससे है? वो बीसी सान्याल का है। ठीक है, याद रखना है। चलिए आगे इसका आंसर देख लेते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन सी, राम किंकर बैज। पूछा जा रहा है, चलिए ऑप्शन अभी हम आपको दे देंगे, ठीक है, यहीं पर हम बोल देंगे। उस सक्रियतावादी कलाकार का नाम बताइए जो कम्युनिस्ट पार्टी का सदस्य था और जिसे J J school of art Mumbai से निष्कासित किया गया था और फिर उसने प्रगतिशील कलाकार समूह की स्थापना की थी। ऑप्शन आप सुन लीजिए, M F Husain, S H Raza, K K Hebbar, F N Souza. ये चार ऑप्शन हैं आपके सामने और ये क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है। ऑप्शन फिर बोलते हैं M F Husain, K K Hebbar, S H Raza, F N Souza. तो देखिए याद रखना है ये इसका, इस क्वेश्चन से जो रिलेटेड आंसर है इसका एफ एन सूजा होगा। ठीक है, चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पूछा जा रहा है मेघदूत वॉश चित्र श्रृंखला किससे संबंधित है? Asit Kumar Haldar, S R Khastagir, Badrinath Arya, Harihar Lal Meena. बताइए, फास्ट चलते रहिए बिल्कुल से, आज दौड़ना है, आज चलना नहीं है, आज दौड़ना है। मेघदूत बताइए। हाँ आंसर है आपका, आंसर आपका करेक्ट है ऑप्शन डी, ये है हरिहर लाल मेड़ है। ठीक है, आगे के सी एस पणिक्कर किसके चित्रकार हैं? बैंगलोर समूह, प्रगतिशील कलाकार समूह, चोलमंडल कलाकार समूह, बड़ो, बड़ौदा समूह। बताइए। आंसर है आपका ऑप्शन सी चोलमंडल कलाकार समूह। इसकी स्थापना कब होती है? याद रखना है उन्नीस सौ छाछठ में होती है। ठीक है, और किसने की थी? केसीएस पणिक्कर ने की थी। ठीक है, जल्दी से छापो, प्रोग्रेसिव पेंटर्स एसोसिएशन की स्थापना कहाँ पर, किसने की और कब की थी? जल्दी से बताओ। हमने पूछा प्रोग्रेसिव पेंटर्स एसोसिएशन, जिसे हम पीपीए भी बोल देते हैं कभी-कभी, तो इसकी स्थापना कहाँ कहाँ पर हो, मतलब कहाँ पर हुई है, कब हुई है, किसने की है, ये बताना है आपको। चलिए चलते हैं। बाउल डांस शीर्षक की श्रृंखला के रचनाकार कौन है? करिए आंसर। इसमें जो दिया है ना, ये आंसर ही गलत है। इसमें जो दिया है ना, इसमें ऑप्शन ही नहीं सही से दिए हैं। इसमें क्या दिए है डिटेल? बाउल डांस चित्र श्रृंखला के चित्र रचनाकार जो है ना वो सुधीर रंजन सुधीर रंजन खास्तगीर हैं। एक सेकेंड, दिए है, हाँ दिए तो है आंसर, आंसर दिए है। चलिए हाँ ठीक है, देख लीजिए इधर पे बाउल डांस जो है ना, इसके चित्र के जो रचनाकार है ना, ये सुधीर रंजन खास्तगीर है, दिए था ऑप्शन में। चलिए सही है, ठीक है, याद रखना है। और अभी हमने जो पूछा ऊपर क्वेश्चन कि प्रोग्रेसिव पेंटर्स एसोसिएशन, जिसे हम पीपीए भी बोलते हैं, इसकी स्थापना केसीएस पणिक्कर ने की थी। कब की थी? 1944 में की थी। किसने? केसीएस पणिक्कर ने। कहाँ पर की थी? चेन्नई में की थी। याद रखना है। किसकी स्थापना बोल रही है, बोल रहे हैं? प्रोग्रेसिव पेंटर्स एसोसिएशन की। ठीक है, याद रहेगा। चलिए हम्म चलिए चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पूछा जा रहा है किस एक प्रख्यात चित्रकार के रूप में जाने जाते थे? बताइए। अमृतलाल नागर, के सी एस, के एस कुलकर्णी, बलवीर सिंह कस्ट, कट्ट, जनक झनकार नर्जरी। बताइए क्या होगा आंसर?
हाँ, आंसर है आपका ऑप्शन बी, ये है के एस कुलकर्णी। कौन है ये? के एस कुलकर्णी है, ठीक है। आगे बढ़, अरे आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। तो पूछा जा रहा है उस भारतीय कलाकार का नाम बताइए जो अधिकतर एक्रिलिक कागज पर जलवर, जलवर्ण, गुआश और तेल वर्ण का उपयोग करता था। के जी सुब्रमण्यम, विवान सुंदरम, जे स्वामीनाथन, मिथु सेन। छापो जल्दी से। हम्म, चलिए आंसर है ऑप्शन ए के जी सुब्रमण्यम। आगे बढ़ते हैं जल्दी से। चलिए पूछा जा रहा है पश्चिम बंगाल के उस चित्रकार और भित्ति चित्रकार को पहचानिए जिसने कला भवन के छात्रावास के छत पर बीरभूम के ग्रामीण जीवन को चित्रित किया था। अकबर पदमसी, कृष्ण खन्ना, अंजू डोडिया, विनोद बिहारी मुखर्जी। बताइए क्या होगा इसका आंसर करेक्ट क्या होगा? 184। चलिए चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन डी, ये है विनोद बिहारी मुखर्जी हैं। कौन है? विनोद बिहारी मुखर्जी। आगे वीरेश्वर सेन किस लिए जाने जाते हैं? छाप, मूर्ति, वॉश, दृश्य। बताइए वीरेश्वर सेन की बात हो रही है। हम्म, याद रखना है वीरेश्वर सेन जो है ना ये दृश्य चित्र के लिए जाने जाते हैं। काहे के लिए? दृश्य चित्र के लिए विख्यात हैं। चलिए चलिए आग, हाँ आगे चलते हैं। अच्छा जल्दी से हमें ये बताइए, मोतीलाल नेहरू और डॉक्टर राधा कृष्णन, इनका जो मतलब आ, इनके जो व्यक्ति चित्र बनाए हैं, जैसे मोतीलाल नेहरू का हो गया, डॉक्टर राधा कृष्णन का हो गया, डॉक्टर संजीव रेड्डी का हो गया, इन तीनों के जो व्यक्ति चित्र बनाए हैं वो किस महोद किसने बनाए हैं, बताइए जल्दी से, क्या होगा आंसर उसका। चलिए ये तो हो गया। इसका बताइए प्रसिद्ध रचना वृक्ष प्रेमी द ट्री लवर किसकी है? असित कुमार हलदार, एम एफ हुसैन, विनोद बिहारी मुखर्जी, अकबर पदमसी। हमने इसके पहले क्वेश्चन पूछा था कि मोतीलाल नेहरू, डॉक्टर राधाकृष्णन और डॉक्टर संजीव रेड्डी, इनके व्यक्ति चित्र किसने बनाए हैं, इसका आंसर करना था आप लोगों को। तो चलिए हम बताते हैं आंसर। तो देखिए ये जो तीनों हमने आपको बताए, मोतीलाल नेहरू, डॉक्टर राधाकृष्णन, डॉक्टर संजीव रेड्डी, इन तीनों के व्यक्ति चित्र बनाए हैं के एस कुलकर्णी ने, ठीक है, याद रखना है। चलिए इसका आंसर देते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन सी विनोद बिहारी मुखर्जी। आगे चलते हैं।
पूछा जा रहा है द इनर आई किससे संबंधित है? बताइए, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, गलत नहीं करेंगे, सिंपल सा है। चलिए आंसर की तरफ बढ़ते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन ए सत्यजीत रे। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन में ये, ये जो मतलब ये इनर आई है ये विनोद बिहारी के ऊपर मतलब बनी है, और विनोद बिहारी के जो नेत्र है ना वो मतलब चिकित्सा हुई थी जिसमें उन्होंने अपनी ज्योति खो दी थी। ठीक है, इसी के ऊपर बनी हुई है। किसने बनाई है? सत्यजीत रे ने। आगे चलते हैं नेक्स्ट पर, लखनऊ के रविंद्रालय पर बने भित्ति चित्र को किसने बनाया था? छापो जल्दी से, बताइए क्या होगा। चलिए याद रखना है इसका आंसर ऑप्शन बी के जी सुब्रमण्यम होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। पूछा जा रहा है जी आर संतोष के चित्रों के बारे में गलत कथन का चयन करना है, गलत क्या होगा? और आपको इसके अलावा एक क्वेश्चन बताना है कि भारत में तांत्रिक कला के जनक किसको कहे जाते हैं? इसका तो आंसर आ रहा है, ऑप्शन क्या होगा राइट? हम्म आंसर होगा आपका ऑप्शन बी अमूर्त या प्रतिनिधित्व दोनों नहीं थे ये। ठीक है, बाकी ये जो है सब सही है। हमने पूछा आपसे कि तांत्रिक कला के जनक किसको कहते हैं? इन्हीं को कहते हैं, जी आर संतोष को कहते हैं। ठीक है, याद रखना है। और ये जो है ना तांत्रिक दर्शन से बहुत प्रभावित भी थे, और अमूर्त प्रतिनिधित्व ये सब कुछ नहीं था इनका, विरोधों में एकता थी ये सब। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट पर, सोमनाथ होर काहे से संबंधित थे? बताओ, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, किससे संबंधित थे सोमनाथ होर? चलिए आंसर की तरफ है। आंसर है आपका ऑप्शन बी, ये प्रिंट मेकिंग से संबंधित है। आगे, प्रसिद्ध चित्र महालक्ष्मी जिसे धातुई किवाड़ पर चित्रित किया गया, उसने उसके चित्रकार कौन है? बताइए, रचनाकार कौन है? Shibu Natesan, Anju Dodiya, Atul Dodiya, M F Husain. छापो जल्दी से। हाँ बहुत सही आंसर है आपका ऑप्शन सी, ये है अतुल डोडिया। ठीक है, फास्ट चलो बिल्कुल से। पूछा जा रहा है उस कलाकार का नाम बताइए जिसे कैलेंडर आर्ट, फर्नांड लेजर और हेनरी रूसो की कृतियों से प्रेरणा मिली थी। S H Raza, Amrita Shergill, F N Souza, Bhupen Khakhar. बताओ क्या हो जाता है इसका राइट आंसर?
हाँ चलिए आंसर की तरफ बढ़ते हैं। आंसर एक सेकेंड ऊपर होगा। आंसर है आपका किसको मिली थी? ये हैं भूपेन खक्कर। ठीक है, आंसर डी होता है। आगे चलते हैं। पूछा जा रहा है प्रसिद्ध समकालीन कलाकार अमित अंबालाल कहाँ से हैं? बताइए जल्दी से, अमित अंबालाल कहाँ से हैं? चलिए सभी लोग करिए। हाँ, आंसर की बात कर रहे हैं, आंसर आ गया, आंसर आ गया है ऑप्शन डी, ये अहमदाबाद से हैं। कहाँ से हैं ये? अहमदाबाद से हैं। ठीक है, चलिए अच्छा जल्दी से छापो, शैलोज मुखर्जी कहाँ के हैं? शैलोज मुखर्जी कहाँ के हैं? छापो जल्दी से। पूछा जा रहा है नंदलाल के कलाकार जीवन में मुख्य परिवर्तन के चित्र देखने के बाद आए, किसको देखने के बाद आए थे? यथार्थवादी, पिकासो, के के हेब्बर, अजंता भित्ति चित्र। चलते रहिए आज बिल्कुल से। हाँ, आंसर आ गया है इसका। आंसर है आपका ऑप्शन डी, ये है अजंता भित्ति चित्र से संबंधित है। और इसके पहले जो हमने क्वेश्चन पूछा सैलोज मुखर्जी कहाँ से हैं, तो ये कलकत्ता से हैं। ठीक है, जल्दी से एक और छाप दो कि शोभा सिंह जो प्रसिद्ध कलाकार हैं, शोभा सिंह ये कहाँ की हैं, कहाँ के हैं? तो चलिए हम बता देते हैं। शोभा सिंह जो है ये गुरदासपुर पंजाब के हैं, शैलोज मुखर्जी कलकत्ता के हैं, अंबालाल अभी हमने देखा, अमित अंबालाल ये अहमदाबाद के थे, शैलोज मुखर्जी कलकत्ता के, शोभा सिंह गुरदासपुर पंजाब के, और कनु देसाई ये गुजरात के हैं। याद रखना है, कनु देसाई गुजरात के हैं। और रामचंद्र शुक्ल जो हैं ये बस्ती अपने उत्तर प्रदेश के हैं। कौन? रामचंद्र शुक्ल जो हैं ये बस्ती उत्तर प्रदेश के हैं। और अगर बात करेगा कलाकार हैं बी प्रभा, ये नागपुर के हैं। बी प्रभा कहाँ के? नागपुर के। बद्रीनाथ आर्य पेशावर के हैं। चलिए एक बार फिर से सुनिए, अमित अंबालाल अहमदाबाद, शैलोज मुखर्जी कलकत्ता, शोभा सिंह गुरदासपुर पंजाब, कनु देसाई गुजरात, रामचंद्र शुक्ल बस्ती उत्तर प्रदेश के, और बी प्रभा नागपुर और बद्रीनाथ आर्य पेशावर के। ठीक है, यहाँ से समस्या नहीं होगी, अब सब हमने एक बार में बता दिए हैं। चलिए यहाँ तक हो गया। पूछा जा रहा है नीली तस्वीर जिसमें कहत कबीर शीर्षक वाले प्राकृतिक दृश्य जैसे छोटी-छोटी मानव आकृतियों को चित्रित किया गया है, इसकी रचना कौन सी है? बताइए। याद रखना है इसका आंसर आपका होगा ऑप्शन सी गुलाम मोहम्मद शेख की रचना है। ठीक है, आगे चलिए। पूछा जा रहा है उस चित्रकार का नाम बताइए जिसने कला का अध्ययन पेरिस में किया और जो अपनी भावनात्मक दुनिया की अभिव्यक्ति नगर और प्राकृतिक दृश्यों द्वारा करता है। बताइए। के जी सुब्रमण्यम, ए रामचंद्रन, विनोद बिहारी मुखर्जी, राम कुमार। छापो जल्दी से।
चलिए आंसर है आपका ऑप्शन डी, ये है राम कुमार। ठीक है, अब क्वेश्चन जल्दी से बताइए कि घर जन, एक सेकेंड हम लिख ही देते हैं। घर जतन क्या है? घर जतन शीर्षक से गद्य श्रृंखला किसने लिखी है? छापो जल्दी से, आगे बढ़ते हैं। पूछा जा रहा है उस चित्रकार को पहचानिए जो कश्मीर में पला बढ़ा और जिसने हमेशा स्त्री पुरुष के यौन समागम को अभिव्यक्त किया है। पारितोष सेन, लालू प्रसाद शॉ, जी आर संतोष, जयराम पटेल। बताइए, हमने इसके पहले जो क्वेश्चन पूछा था घर जतन शीर्षक से गद्य श्रृंखला किसने लिखी है, याद रखना है गुलाम मोहम्मद शेख ने लिखी है। किसने? गुलाम मोहम्मद शेख ने। ठीक है, चलिए इसका आंसर करिए, चलते रहिए, दौड़ते रहिए, बस धुआं धुआं चलो। हाँ, आंसर है आपका ऑप्शन सी, ये है जी आर संतोष भाई साहब। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। चलिए, पूछा जा रहा है काले और सफेद रंग के साथ ज्यामिति अमूर्त चित्रकारी करने वाले कलाकार का नाम क्या है? नीलिमा शेख, नसरीन मोहम्मदी, मृणालिनी मुखर्जी, अनुपम सूद। छापो जल्दी से। हम्म, चलिए चलिए आंसर है आपका ऑप्शन बी, ये है नसरीन मोहम्मदी। अच्छा जल्दी से छापो कि आंग्ल महिला है एक, 1910 में इन्होंने मतलब आंग्ल सॉरी आंग्ल महिला है लेडी हरिंगम, इन्होंने 1910 ईस्वी में किसको आमंत्रित किया था और किसकी प्रतिकृतियाँ तैयार करवाई थी? हमने क्या पूछा, एक बार फिर से सुनिए। 1910 ईस्वी में आंग्ल महिला है एक लेडी हरिंगम, इन्होंने इन्होंने किसको आमंत्रित किया था और कहाँ के कहाँ की मतलब प्रतिकृतियाँ तैयार करवाई थी? छापो जल्दी से जिसको पता हो। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लखनऊ का चित्र किसने बनाया है? S H Raza, Madan Lal Nagar, F M Husain, sorry M F Husain, Paritosh Sen. बताइए क्या होगा इसका आंसर? लखनऊ का चित्र किसने बनाया है, ये पूछा जा रहा है। हम्म, शाबाश। चलिए आंसर है आपका ऑप्शन बी, ये है मदन लाल नागर ने बनाया है। लखनऊ का चित्र किसने बनाया है? मदन लाल नागर ने। इसके पहले हमने एक क्वेश्चन पूछा था आपसे कि 1910 ईस्वी में आंग्ल महिला है एक लेडी हरिंगम, इन्होंने नंदलाल बोस को अपने यहाँ आमंत्रित किया था और कहाँ की प्रतिकृतियाँ बनवाई थी? अजंता की। कहाँ की? अजंता की प्रतिकृतियाँ बनवाई थी, याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। चलिए लखनऊ आया है तो चलिए यहाँ से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं इनको कंप्लीट करते हैं, ठीक है। लखनऊ का चित्रण किसने किया है? मदनलाल नागर ने किया है। फिर हम पूछेंगे गोवा के मछुआरों का चित्रण किसने किया है? गोवा के मछुआरों का चित्रण तो ये किया है भूपेन खक्कर ने। गोवा के मछुआरों का चित्रण किसने? भूपेन खक्कर ने किया है, याद रखना है। फिर इसके बाद याद रखना है उदयपुर बोध, एक चित्र का नाम है उदयपुर बोध, इसको किसने बनाया है? इसको परमानंद चोयल ने बनाया है, ठीक है, याद रखना है। और फिर इसके बाद पूछेंगे हम आपसे कि बनारस घाट का चित्र श्रृंखला किसने बनाई है? कहाँ की? बनारस घाट की। इसको बनाने वाले हैं रामकुमार वर्मा, ठीक है। तो अभी हमने क्या बताया, लखनऊ का जो चित्रण किया है किसने किया है? मदनलाल नागर ने। गोवा के मछुआरों का चित्रण किसने किया है? भूपेन खक्कर ने किया है। और उदयपुर बौद्ध चित्र का जो श्रृंखला है इसको किसने बनाया है? इसको परमानंद चोयल ने बनाया है। और बनारस घाट का चित्र किसने बनाया है? तो ये रामकुमार वर्मा ने बनाया है, ठीक है। यहाँ से रिवीजन हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पूछा जा रहा है हिमालय पर्वत के चित्रों के लिए कौन फेमस है? बताओ। Ramkumar, Nicholas Roerich, J Swaminathan, Tyeb Mehta. बहुत सिंपल सा है, गलत नहीं करना है। शाबाश। आंसर की बात कर लेते हैं, आपका है ऑप्शन बी, ये है निकोलस रोरिक। आगे चलते हैं। हरिपुर विज्ञापन के लिए प्रसिद्ध कलाकार कौन है? बताइए। केजी सुब्रमण्यम, डीपी राय चौधरी, असित कुमार हलदार, नंदलाल बोस। कौन है बताइए? हरिपुर विज्ञापन के लिए कौन फेमस है? गलत नहीं होगा, बहुत सिंपल सा है। हाँ, आंसर है आपका ऑप्शन डी, ये है भाई साहब अपने नंदलाल बोस। आगे, उस चित्रकार का नाम लिखिए जिसने अंधे होने के बावजूद भी अपना काम जारी रखा था। नंदलाल बोस, कृष्ण खन्ना, केजी सुब्रमण्यम, विनोद बिहारी मुखर्जी। अभी जस्ट हमने इसके पहले भी एक क्वेश्चन पढ़ा था कि उन, उनकी नेत्र की जो ज्योति थी वो खो बैठे थे। कौन, किसकी बात हो रही थी? सभी को याद है। ऑप्शन डी, ये है विनोद बिहारी मुखर्जी। कौन है ये? विनोद बिहारी मुखर्जी हैं, जो अंधे होने के बावजूद भी वो अपना काम जारी रखे थे, है ना। चलिए, शाबाश। हम्म, अच्छा, जल्दी से ये बताइए कि भारतीय कला, मतलब कि विनोद बिहारी को भारतीय कला से आधुनिक कला का सेतु बंधु किसने माना है? पता है किसी को? भारतीय कला से आधुनिक कला का सेतुबंधी, सेतुबंधु माना है विनोद बिहारी को, किसने माना है? बताइए जल्दी से, फटाक से, किसी को पता हो।
याद रखना है, चलिए हम बता देते हैं कि भारतीय कला से आधुनिक कला का सेतु बंधु विनोद बिहारी को जया अप्पा स्वामी ने माना है। किसने? जया अप्पा स्वामी ने माना है। ठीक है, आगे आगे चलते हैं। पूछा जा रहा है अवतार सिंह पंवार संबंधित हैं। देखिए स्क्रीन पर भी लिखा है ऊपर जो हमने पूछा भी जस्ट। चलिए इसको बताइए, अवतार सिंह पंवार काहे से संबंधित हैं? इंस्टॉलेशन, टेक्सटाइल, मूर्तिकला, पॉटरी। इसको याद रखना है। इसका आंसर जो होगा करेक्ट आपका ऑप्शन सी होगा, ये है मूर्ति कला से संबंधित हैं। कौन है? अवतार सिंह पंवार। आगे नेक्स्ट है, कौन सा एम एफ हुसैन का चित्र है? सुजाता, मदर टेरेसा, ध्यानेश्वरी, बिंदु। बताओ। एम एफ हुसैन का चित्र बहुत सिंपल सा है, सभी को पता होना चाहिए। ऑप्शन बी ये है मदर टेरेसा। ठीक है, कब बनता है? उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में बनाया है इन्होंने। ठीक है, याद रखना है। और किसने बनाया है? एम एफ हुसैन ने बनाया है। ठीक है, और ये रखा कहाँ है? याद रखना है, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में इसको रखा गया है। ठीक है, और देखिए एम एफ हुसैन के कुछ चित्र हैं, बोल देते हैं जल्दी से, सुन लीजिए केवल। मोहनदास करमचंद गांधी किसने बनाया है? एम एफ हुसैन ने। मदर टेरेसा, रामायण, महाभारत, ब्रिटिश राज, ये सब किसके हैं? एम एफ हुसैन के हैं। ठीक है, और ये जो एम एफ हुसैन है ना, काहे के लिए फेमस है? घोड़ों के चित्रों के लिए फेमस है। चलिए आगे चलते हैं। पूछा जा रहा है मुंबई स्थित उस कलाकार का नाम बताइए जो अपनी जलवर्ण कृतियों के लिए जाने जाते हैं। समीर मंडल, दीप्तिश घोष, मृणालिनी मुखर्जी, अमृत पटेल। बताइए क्या होगा राइट आंसर। चलिए आंसर की बात करते हैं। आपका ऑप्शन ए सही होता है, ये है समीर मंडल है। कौन है? समीर मंडल है। और याद रखना है ये जो मृणालिनी मुखर्जी है ना, ये कौन है? ये मूर्तिकार हैं। और ये चलिए आगे चलते हैं, बस इतना याद रखिए। आगे चलते हैं। पूछा जा रहा है बद्रीनाथ आर्य के चित्र का शीर्षक क्या है? गंगा अवतरण, एक मुर्गी के साथ संथाल महिला, वृक्ष प्रेमी, उल्लास नगर। बताओ। हम्म, याद रखना है, बहुत सिंपल सा है, ऑप्शन ए हो, अरे इसका आंसर होता है आपका करेक्ट ऑप्शन ए, गंगा अवतरण। क्या होता है राइट आंसर? गंगा अवतरण। आगे अब्दुल रहमान चुगताई काहे से संबंधित हैं? मुगल शैली, चोल मंडल से, बंगाल शैली, पहाड़ी से। बताओ।
अब्दुल रहमान चुगताई की बात हो रही है। हम्म आंसर की बात करते हैं, आपका सही होता है ऑप्शन सी, ये बंगाल शैली से संबंधित हैं। और याद रखना है, अब्दुल रहमान चुगताई जो है ये बंगाल शैली के कलाकार थे और कलकत्ता स्कूल ऑफ आर्ट से कला गुरु अवनींद्र नाथ टैगोर के सानिध्य में ये कला शिक्षा लिए थे। ठीक है, याद रखना है। और इनका जन्म कहाँ होता है? लाहौर, पाकिस्तान में। किसका? चुगताई का। आगे चलते हैं, पूछा जा रहा है अपने दो चहेते कलाकार डेविड हॉकनी और भूपेन खक्कर के साथ जेम्स बॉन्ड के रूप में स्वयं चित्र बनाने वाले कलाकार कौन हैं? बताइए, चारों ऑप्शन है। हाँ, आंसर की बात कर लेते हैं, आपका है ऑप्शन डी, ये है अतुल डोडिया। ठीक है, नेक्स्ट पूछा जा रहा है स्टैचू ऑफ यूनिटी किसकी है? बहुत सिंपल सा है, कल ही बताया था, राम सुतार की है। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। चलिए, पूछा जा रहा है black pages of Indian Republic, इनकी एक प्रसिद्ध चित्र, चित्रकला श्रृंखला कौन सी है? बताइए किसकी है? Black pages of the Indian Republic. चलो आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर है आपका ऑप्शन बी रणवीर सिंह बिष्ट। आगे, प्रसिद्ध चित्रकार मंजीत बाबा कहाँ से हैं? पंजाब, पश्चिम बंगाल, केरल, गोवा। तो इनका आंसर सही होता है, मंजीत बाबा की बात हो रही है, ऑप्शन ए पंजाब से है। ठीक है, थोड़ा सा फास्ट चलिए, मुझे थोड़ा काम है। ठीक है, हाँ। मुंबई लोकल ट्रेन का चित्र किसने बनाया है? अकबर पदमसी, राम कुमार, सुधीर पटवर्धन, गणेश पाइन। बताइए इसका आंसर क्या होगा? मुंबई लोकल ट्रेन, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आज इसी वजह से थोड़ा जल्दी जल्दी कर रहे हैं। चलिए आंसर है आपका ऑप्शन सी सुधीर पटवर्धन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। नीलिमा शेख की कलाकृतियां किनसे प्रभावित हैं? बताइए। मुगल लघुचित्र, जापानी, वुडकट, पाश्चात्य आधुनिकता, ऊपर सभी जितने भी हैं। हाँ, आंसर है आपका जितने भी सही हैं ऑल करेक्ट हैं। आगे, उस कलाकार का नाम लिखिए जो शांति निकेतन के हिंदी भवन में स्थित भित्ति चित्रों के लिए फेमस हैं। बताओ कौन है ये? ये हैं अपने भाई साहब ऑप्शन सी विनोद बिहारी मुखर्जी। आगे, आर वी शाखलकर कौन है? बताओ। छायाकार, अभिनेता, कला इतिहासकार, मूर्तिकार, बताओ। और देखिए क्लास पसंद आ रही हो तो लाइक वाइक कर दिया करिए, ठीक है। हम्म, और डेली उपस्थित हो जाया करिए, थोड़ी सा एहसान हम पर दिखा दिया करिए उपस्थित होकर, ठीक है। <laughs> चलिए आंसर है ऑप्शन सी, कला इतिहासकार, ठीक है। आगे नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट पे बस एक क्वेश्चन और। हरिपुर पोस्टर का एक शीर्षक चुनिए, चुन दीजिए भैया जल्दी से, क्या होगा? सिंपल सा है, याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। हम्म, काहे से संबंधित है, कौन से कलाकार से, ये भी बता दो। ऑप्शन बी होगा जमीन जोतने वाला भारतीय किसान, ठीक है। आगे ययाति चित्र श्रृंखला काहे से संबंधित है? राजा रामचंद्रन से, ए रामचंद्रन, एम रामचंद्रन, जय झरोटिया, अमृत पटेल, बताओ क्या होता है राइट आंसर, छापो जल्दी से। आंसर होता है आपका ऑप्शन बी, ये है ए रामचंद्रन, ठीक है। तो आज हम 220 तक ही रखते हैं, इसके बाद जो नेक्स्ट क्लास होगी इसके आगे हम चलेंगे, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और क्लास लाइक वाइक कर दीजिएगा, ठीक है। आज थोड़ा सा काम है मुझे, इस वजह से थोड़ा सा क्लास जल्दी बंद करनी पड़ रही है, ठीक है। चलिए।